Hello students, good morning everyone. Class UKG, subject English. Today's topic sound of vowel E. सबसे पहले तो वॉवेल क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। हम जब अल्फ़ाबेट लिखते हैं ए टू जेड, इस तरह आप अल्फ़ाबेट लिखते हैं ए टू जेड, उसमें से A E I O and U, ये मैंने सर्कल यहाँ किए हैं, वो है वॉवेल एंड अदर जो लेटर है उसको हम बोलेंगे कॉन्सोनेंट। तो वॉवेल कितने होते हैं? फाइव वॉवेल होते हैं, A E I O U are vowels. आपको मेरे साथ फिर से रिपीट करना है, A E I O U, ये क्या है? वॉवेल्स है। ओके, अब अल्फ़ाबेट्स कितने होते हैं? ए टू जेड हम लिखते हैं। How many letters are in the alphabet, तो आपको आंसर देना है कि हम ए टू जेड लिखते हैं अल्फ़ाबेट, तो उसमें 26 लेटर होते हैं। और अब मैं क्वेश्चन आपसे पूछूंगी कि how many vowels are there in the English alphabet. English alphabet में कितने वॉवेल्स होते हैं, तो आपको क्या आंसर देना है? फाइव, फाइव वॉवेल होते हैं। उसमें से हमने जो फर्स्ट वॉवेल था ए, उसके वर्ड देख लिए थे, थ्री लेटर वाले वर्ड हमने किए थे लास्ट english मीटिंग में। आज हम करने वाले हैं ई वाले वर्ड। तो ई फॉर सबसे पहले क्या होता है? आप ई फॉर क्या बोलते हो? E for elephant, E for ice, E for egg, E for eleven. Okay, where does elephant live? Elephant कहाँ रहता है? Elephants live in forest. Elephant forest जंगल में रहता है। तो ई फॉर एलिफेंट आप वर्ड बोलते हैं, तो ई की साउंड क्या होती है? ए। ओके, ई की साउंड होगी ए। आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ वॉवेल ई वाले वर्ड कैसे बनाना। ई की साउंड होती है ए। इस तरह आप हिंदी में लिखते हो ना स्वर में ए, तो ई की साउंड होती है ए। अब हम वर्ड बनाएंगे। सबसे पहले आप देखोगे कि यहाँ मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं। ये वर्ड्स आपको कैसे बनाना है और कैसे रीड करना है ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। सबसे पहले हमारे पास ई है, उसमें हमने डी जोड़ दिया। डी का कॉम्बिनेशन होगा तो डी की साउंड क्या होगी? डी फॉर, डी फॉर क्या बोलते हो आप? डी फॉर डॉग, तो डी की साउंड होगी ड। ओके, तो ई डी एड। ओके, अब हम उसके वर्ड कुछ बनाते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ वर्ड लिखे हैं आर ई डी तो आर की साउंड क्या होगी? र र ए ड रेड ओके इस तरह आपको पढ़ना है। फिर नेक्स्ट वर्ड लिखा है मैंने डब्ल्यू ई डी व ए ड वेड ओके नेक्स्ट देखो एफ़ ई डी एफ़ की साउंड क्या होगी? एफ़ फॉर फ़िश तो एफ़ की साउंड होगी फ फ ए ड फैड फिर next B E D B की साउंड ब ब ए ड बैड तो ये ई डी वाले वर्ड हो गए हमारे। फिर हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और वर्ड बनाते हैं। अब हमने ई में जोड़ दिया जी एग ओके जी की साउंड होती है ग ओके जी फॉर ग्रेप्स आप बोलते हो तो जी की साउंड यहाँ होगी ग। अभी देखो ई जी ई जी वाले वर्ड हम यहाँ बनाएँगे। सबसे पहले मैंने यहाँ वर्ड लिया है leg L E G L की साउंड क्या होगी? एल फॉर लायन बोलते हो तो एल की साउंड क्या होगी? ल। एल ई जी ल ए ग लेग। फिर नेक्स्ट देखो बी ई जी ब ए ग बैग। टी ई जी ट ए ग tag. E double G egg. Okay फिर नेक्स्ट हमने ई में एन जोड़ दिया। ई और एन का कॉम्बिनेशन एन म ए न मैन फिर नेक्स्ट एच ई एन तो ह ए न हैन पी ई एन पी का साउंड क्या होता है? P for parrot P for peacock तो पी की साउंड होगी प प ए न पैन टी की साउंड टी फॉर टाइगर बोलते हो ना तो टी की साउंड होगी ट ट ए न टेन ओके फिर नेक्स्ट देखो, अब हम ई में टी का कॉम्बिनेशन करेंगे तो क्या बनेगा ई टी ओके अब देखो, यहाँ मैंने फोर वर्ड लिखे हैं, उसको हम रीड करेंगे। डब्ल्यू ई टी डब्ल्यू की साउंड डब्ल्यू फोर वॉच बोलते हो ना तो डब्ल्यू की साउंड व व ए ट वैट फिर next S E T S for sun बोलते हो ना तो एस की साउंड होगी स स ए ट सेट फिर नेक्स्ट देखो जी ई टी जी की साउंड क्या होगी? G for grapes G for god तो जी की साउंड होगी ग ग ए ट गेट फिर next N E T N की साउंड क्या होगी? N for nest तो न ए ट नेट। इस तरह आपको वर्ड पढ़ना है और प्रैक्टिस करना है। अब आप अपनी बुक में page number thirty one open करेंगे। यहाँ कुछ पिक्चर दिए हुए हैं, हम देखते हैं। सबसे पहले है पेन, तो पेन का स्पेलिंग है पी ई एन, उसको कैसे पढ़ोगे आप? प ए न, पेन। ओके, फिर ये है नेट, न ए ट, नेट। फिर ये है bed, B E D, bed. Next देखो P E G, peg. Okay, फिर नेक्स्ट वन जीरो टेन, तो टी की साउंड होती है ट, ट एन, टेन। फिर ये है jet, J E T, jet. फिर ये कौन सा कलर दिख रहा है? रेड, तो आर ई डी रेड, र ए ड। इस तरह आपको वर्ड को पढ़ना सीखना है। ओके, फिर नेक्स्ट देखो, फिर नेक्स्ट यहाँ लेग दिख रहा है, तो एल ई जी लेग, इसको पढ़ेंगे हम कैसे? एल तो ल ए ग लेग। ओके, फिर नेक्स्ट देखो हैन, तो एच ई एन हैन, ह ए न हैन। फिर नेक्स्ट पी ई टी प ए ट पैट। फिर नेक्स्ट देखो के ई जी, के की साउंड क्या होगी? के फॉर क्या बोलते हो? काइट बोलते हो ना, तो के की साउंड होगी क, क ए ग कैग। ओके, तो ये हो गया हमारा page number thirty one complete. तो आज हमने क्या सीखा? Sound of vowel E. E की साउंड क्या होती है? ए। तो आपको भी ये सारे वर्ड अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है। मैं पीडीएफ भेज रही हूँ, तो आप भी ये सारे वर्ड नोट डाउन करोगे अपनी नोटबुक में अच्छी हैंड राइटिंग में, और ये वर्ड को कैसे पढ़ना है फोनिक टोन में उसके ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना है। Okay, thank you, have a nice day.